नेपाल राष्ट्र बेंक का पुर्व गवर्नर डक्टर चिरंजी बी नेपाल ले चालू आर्थिक बर्षको शुरुवात देखी रेमिटेंस लग्गातार रुपमा घरते जादा बिदेशी मुद्रा संचितीमा प्रभाप वरेकाले अर्थतंत्र थप चुनोवते पुर्ण स्थितीमा पुगेका बताए उनले नेपाल राष्ट्र बेंक संग मुलुक मा छ महिना का लागी मात्रे बस्तो आयाद धान्न सक्ने संचिती रहेको जानकारी दिये अंतराश्ट्रिया मुद्रा कोस्ट ले इमर्जिंग अर्थ तंत्र को लागी 6 महिना को आया धान न सकने 20 संचीती हुने गरने बताएको उनको हुनाई छो सरकार ले अर्थ तंत्र सहज बनावनो का लागी ततकाल बिदेशी सहयोग अनुदान को लागी पहल गरनो परने नेपाल ने बताए पैशा एक्ठाउमा चा नहुनी बजारां पैशा चाही ना बने रपीनी अई ना पैशा कीना पुजी गरत खार्शा बायवपीशी पैशा आई आलचा तर श्रबंदा ठुलो समाश्या के बने रपंदा खरी रेमिटेंस घटे को चा ते रेमिटेंस को आधार मा जम्मा बा जोबढ़नर डक्टर नेपाल ले सरकार्टले राजस्व संकलन गरे र धुकुति मा थनक्याउने तर खर जन गरने प्रब्रतिले बेंकरु मा तरलता अभाब वहे को उल्लेक करे उनले विश्व का कुने पने मुलक मा सरकार्टले राजस्व उठाए राश्ट्र बेंक मा थुपारे राखने प्रचलन नव है का बताए आए राश्ट्र बेंक मा था उनले राष्ट्र बेंक लिए राश्ट्र बेकर्चलन नव है का बताए तेस्ताई रूस्र युक्रेनवीज को तनावले नेपाल मा पेट्रोलियम पदार्थ तथा खाने तेलको मुल्य अजही ब्रिद्धी हुना सकने पनी नेपाल ने बताये काछन। कर घटाउं थोरे, भुषु के कर छा, जले गर्दा आमले एक्षे पचास तिर्न परेगो सजन। त्रोप पईशा कर मा आमिले चैन करिए, स्रत परिशाद वन्दा बड़ी कर में तिर्येगो छन। उब्भगता त्यों कर की घटाउं परे, घटाउं ना सकनी अही ना बनी, तेसको खपत कम गार्न परे तुरूंते ही। बढ़ी 27 अर्व को स्वयविन आयात हुएको छ। लगको स्वय कर पाथ, राषे में धिए